नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। एक बार फिर से मैं आप सभी की होस्ट तृप्ति इस वक्त लेकर आई हूँ हमारा ये खास कार्यक्रम बॉलीवुड इंडस्ट्री से। और बॉलीवुड इंडस्ट्री की बात हो रही है तो चलिए आपको बता दें, स्टार किड तैमूर अली खान पटौदी की ही बात कर रहे हैं हम। हमारे इस खास रिपोर्ट में आपको बताना चाहेंगे तैमूर अली खान पटौदी, साथ में उनके छोटे ब्रदर यानी कि jehangir ali khan pataudi स्पॉट किए गए साथ साथ, लेकिन इस बार अपनी मॉम kareena kapoor khan और अपने डैड सैफू के साथ नहीं, यानी कि saif ali khan pataudi के साथ नहीं, बल्कि तैमूर अकेले ही अपने छोटे भाई का ख्याल रखते नजर आए। वेल, Kareena काफी बिजी रहती है। सवाल ये है कि Kareena क्यों अपने घर के स्टाफ और नौकरों के बीच दोनों ही बच्चों को छोड़ देती हैं, क्योंकि वीडियो आप देख रहे होंगे तो ना Kareena दिखी ना ही सैफ दिखाई दिए, लेकिन दिखे तो तैमूर। तैमूर काफी बड़े हो रहे हैं, इस बार मीडिया को लेकर वो फनी नहीं हुए। Kareena के साथ वो रहते हैं तो बहुत कॉमेडी करेंगे, कभी फनी हो जाएंगे तैमूर, तो कभी कई बार ऐसा होता है कि उनका अंदाज ही अलग होता है। लेकिन तैमूर अली खान पटौदी इस बार अपने मॉम डैड की ना होने पर साथ बड़े भाई की तरह रिएक्ट करते नजर आए, बिल्कुल सीरियस मूड में। कैमरा को देख, मीडिया को देख बिल्कुल उन्होंने रिएक्ट नहीं किया। देखने को मिला जहांगीर के हाथों में था वो टॉय जिसके साथ जहांगीर को गोद में लेकर नैनी जिम्मेदारियां हमेशा की तरह उठाती, उनकी गोद में उन्हें ले जाकर मीडिया की नजरों से चुराकर भागती नजर आई। बांद्रा में इन्हें स्पॉट किया गया है Kareena सैफ के बिना। तो बता दें Kareena अपने काम को लेकर बहुत व्यस्त है। लाल सिंह चड्ढा फिल्म को लेकर व्यस्त रहने वाली Kareena कुछ ब्रांड्स को एंडोर्स करने की वजह से भी काफी बिजी चल रही है। जाना आपने Kareena के घर को लेकर फिलहाल की ये अपडेट। वक्त हो गया है आपसे इजाजत लेने का। देखते रहें बॉलीवुड एंटरटेनमेंट की हर खबर next9news के साथ। नमस्कार।